Hey guys, so welcome back to our channel science Olympic. So इस ओलंपिक के सीजन में आज हम बात करने वाले हमारे ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर एक बहुत ही खूबसूरत से टॉपिक के बारे में, जो है हमारा human teeth. तो इस human teeth को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर रखी है। पहले पार्ट में हम जानेंगे human teeth की क्लासिफिकेशन के बारे में, आई मीन्स human teeth कितने प्रकार की हो सकती है, हर एक प्रकार की क्या क्या लोकेशन है, और हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर इस human teeth की एक संकेत भी है, तो इस संकेत के बारे में भी आज हम जानेंगे। तो human teeth structure and function इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले फटाफट फटाफट इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल में नहीं हो तो प्लीज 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 इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल कर देना, क्योंकि इस चैनल में आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, biology, मैथमेटिक्स जैसी science की खूबसूरत खूबसूरत टॉपिक को एकदम फ्री में देख सकती हो। और मैं बता दूं, इस चैनल में आप हर एक टॉपिक की, हर एक वीडियो की बंगाली और हिंदी दोनों वर्जन अवेलेबल पाएंगे। ऑलराइट गाइस, तो जय हिंद, वंदे मातरम मेरे भाई। चलिए स्टार्ट करते हैं human teeth structure and function. Okay guys, तो ये जो हमारा human teeth है, ठीक है, तो human teeth के काम क्या है? ये human teeth क्या करते हैं, आप ज-, आप जब खाना खा रही होती है तो उस खाना को छोटे-छोटे पार्ट में डिराइव करते हैं, ठीक है। और दू-, दूसरी वाली जो काम है ना, वो हमारे ह्यूमन की एक फेस की एक फेयरनेस बढ़ाती है, ग्लोरियस बढ़ाती है, ठीक है। अगर किसी आदमी को देखेंगे कि इसका teeth वगैरह टूट गया या Teeth नहीं है, तो उसका मुंह कैसे रहेंगे, ऐसे जैसे अंदर की तरह चला जाएंगे, ठीक है, बहुत अगली अगली जैसे रखती है। पर जिसकी teeth जो है वो बहुत ब्राइट है, ठीक है, शार्प है, कुछ एकदम झक्कास जिसका teeth है ना, उसका फेयरनेस भी कुछ अलग से रहेंगे, ठीक है, बहुत एडोरेबल, ब्यूटी, गॉर्जियस, इस तरह से क्यूट लगेंगे उसको, ठीक है। तो ये teeth बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है हमारे बॉडी के अंदर, ठीक है। तो इसका जो क्लासिफिकेशन वो चार प्रकार की हो सकती है, जो हमारे human teeth हो चार प्रकार के है। क्या क्या है? Incisor, canine, premolar and molar, ठीक है। Incisor, ये जो पहली वाली जो पार्ट है, ये देखो, देखो ये जो हमारा माउथ है ना, इसको मैं बायोलॉजिकल वर्ड में बैकल कैविटी कह सकता हूँ। क्या कह सकता हूँ मेरा भाई? बैकल कैविटी, ठीक है। तो ये जो बैकल कैविटी, इसको अगर मैं चार पार्ट में डिवाइड कर दूं कुछ इस तरह से, ये जो वाली पार्ट है कुछ इस तरह से मैं डिवाइड कर ही देती हूँ। ये हो गया, इसको मैं थोड़ा और नीचे से ले जाती हूँ और इधर से, हाँ हो गया, ठीक है। सही से लाइन नहीं हो, हो पाया, पर आप समझ जाएंगे कि ये हो गया एक पार्ट, और ए हो गया एक पार्ट, ठीक है। तो चार पार्ट में मैं डिवाइड कर दूं, चार लोब में इसको डिवाइड कर दूं। तो हर एक लोब में रहेंगे incisor, canine, premolar and molar. देखो ए भी incisor, इसमें भी incisor, canine, a canine, canine, premolar दो रह गए, इसमें भी premolar दो रहेंगे, और इसमें मोलर तीन रहेंगे, ए इसमें भी मोलर तीन रह गया, ठीक है। तो incisor का काम क्या है, ये जो पहली वाली है फर्स्ट लोब में दो incisor रहेंगे, सेंट्रल incisor और लेटरल incisor. तो incisor काम, incisor का जो teeth है उसका काम क्या है, वो खाना को काटती है, ठीक है। जब आप गाजर खा रही होती है या किसी खाना खा रही होती है तो उसको काटने वाली जो काम आती है, ठीक है, काटने वाली जो काम है वो है हमारे incisor. तो हर एक लोब में दो incisor रह जाएंगे। तो टोटल बैकल कैविटी में कितना टोटल incisor है मेरे भाई, हर एक पार्ट में अगर दो रहेंगे तो टोटल पार्ट कितना है, टोटल कक्ष कितना है, चार, ठीक है। तो टोटल हो गया आठ, फोर इंटू द टू, आठ रहेंगे, ठीक है। तो इधर मैं अगर लिख दूं इस तरह से टोटल, अगर मैं टोटल लिख दूं, सॉरी टोटल है हमारा incisor आठ, ठीक है, टोटल है हमारा आठ। नेक्स्ट, और अगर मैं संकेत लिखूं कुछ इस तरह से मैं लिख दूं, इधर लिख देता हूं incisor में incisor का जो संकेत फॉर्म है वो क्या से लिखेंगे, आई से, ठीक है। Incisor आई से स्टार्ट होते हैं तो incisor आई से स्टार्ट करते हो। आई, आई कितने रहेंगे मेरे भाई, हर एक लोब में दो, तो आई टू हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे incisor दो हो गया। नेक्स्ट canine, इसको हम कॉस्पिड भी कह सकते हैं। ये जो कॉस्पिड, कॉस्पिड कुछ नहीं कैनाइन है, ठीक है, कॉस्पिड या कैनाइन। तो हर एक लोब में एक कैनाइन रहेंगे, ठीक है। तो कैनाइन के काम क्या है, कैनाइन के काम है फाड़ना, ठीक है। मान लो आप चिकन लेग पीस खा रही हो तो उसको तो काट नहीं सकते ना, कैसे काटेंगे, उसको फाड़ना होगा, इस तरह से फाड़ देंगे। तो फाड़ने वाली जो काम आती है, फाड़ने वाली जो काम है वो करती है हमारा कैनाइन या कॉस्पिड। हर एक लोब में एक रहती है, ठीक है। आप किसी एनिमल वगैरह में देखेंगे कुत्ते की जो कैनाइन है वो बड़ी बड़ी रहती है, ठीक है। जो कैनाइन ये जो बड़ी पार्ट है, हमारा जो नोज है उसका एंडिंग पॉइंट ये हमारा कैनाइन, ठीक है। तो नोज का, नोज का जो एंडिंग पॉइंट है वही हमारा कैनाइन है, ठीक है, बड़ी बड़ी रहती है। हमारा ह्यूमन में तो बड़ी नहीं रहती, पर जो एनिमल वगैरह है, कुत्ते वगैरह, आप कुत्ते नहीं देखें तो आप तो गोश्त वगैरह तो देखे हैं ना किसी फिल्म में, तो फिल्म में जो गोश्त है, गोश्त की जो कैनाइन वाली पार्ट है, ये जो बड़ी बड़ी जो दांत निकल के आती है ना, वो है हमारा कैनाइन, ठीक है, कैनाइन। तो कैनाइन का काम क्या है भाई, कैनाइन का काम है किसी चीज को फाड़ देना, ठीक है, फाड़ना, ठीक है। तो कैनाइन को हम लिख देंगे सी से। सी कितना है मेरे भाई, हर एक में लोब में एक रहेंगे तो सी वन लिख देती हूँ, ठीक है। तो टोटल कितना रह जाएंगे, टोटल हमारा हर एक लोब में एक, तो चार लोब में चार, टोटल चार लोब है, तो टोटल रह गया हमारा चार, तो इसको मैं लिख देती हूँ चार।
ठीक है। नेक्स्ट है हमारा premolar. देखो premolar दो रहेंगे, first premolar and second premolar, ठीक है, first premolar and second premolar. Premolar का काम क्या है? ग्राइंड करना। ग्राइंड मतलब पीसना। आप काट रही हो, फाड़ रही हो, खाना खा काटना हो गया, फाड़ना होगा, उसके बाद क्या खाएंगे, उसके बाद वो खाना ग्राइंड होगा, छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड होंगे। तो डिवाइड होने के काम क्या करेंगे, ये premolar, ठीक है। दो premolar रहेंगे, एक एक लोब में premolar दो रहेंगे, तो टोटल चार लोब है। टोटल कितने premolar रहेंगे, फोर इंटू टू मतलब एट रह गया हमारा premolar, ठीक है। इसमें लिख देती हूँ इस तरह से, इसमें लिख देती हूँ premolar को मैं लिख दूंगी पी एम, ठीक है। पी एम कितना रहेंगे, हर एक लोब में दो, तो मैं लिख देती हूँ दो। नेक्स्ट है हमारा मोलर। मोलर ए जो बली है मोलर, ठीक है, हर एक में तीन मोलर रहेंगे, एक मोलर, दो मोलर और ए जो वाली तीन मोलर, ठीक है, थर्ड मोलर। तो हर एक लोब में तीन मोलर रहेंगे, ठीक है। तो टोटल कितना रह जाएंगे मेरे भाई, टोटल रह जाएंगे ट्वेल्व। टोटल कितने रहेंगे, ट्वेल्व मोलर, हर एक में तीन, तो टोटल लोब है चार, फोर इंटू थ्री, फोर थ्री जा कितना हो जाएंगे फिर भाई, ट्वेल्व। तो इसको मैं लिख देती हूँ ट्वेल्व, ट्वेल्व। तो अगर मैं संकेत लिखूं तो संकेत क्या हो जाएंगे मेरे भाई, संकेत मैं लिख देती हूँ मोलर को एम, एम क्या रहेंगे हर एक में तीन, तो ए हो गया टू वन टू थ्री, ए जो हो गया I two C one P M two M three, A हो गया हमारा दंत संकेत, ठीक है। और ए हो गया हमारा टोटल नंबर, टोटल, टोटल हमारा बॉडी के अंदर कितने Teeth है, थर्टी टू, काउंट करके देख लो, एट फोर एट ट्वेल्व कितना हो गया, थर्टी टू, बस सिंपल हो गया थर्टी टू। पर अगर मैं बात करूं किसी सात आठ साल की बच्ची के बारे में, तो उस, उस बच्ची में ये थर्टी टू Teeth नहीं रहेंगे, ठीक है, उसकी कम रहेंगे। क्या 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 रहेंगे देखो, एक बच्चे के अगर मैं दांत देखूं तो इसमें incisor रहेंगे दो ही, incisor दो ही रहेंगे, कैनाइन एक ही रहेंगे। ये जो premolar जो बली बात है ना, premolar नहीं रहेंगे, उसमें premolar एब्सेंट रहेंगे, ठीक है, premolar नहीं रहती उसके अंदर। और ये जो मोलर वाली पार्ट है, मोलर की फर्स्ट मोलर और सेकंड मोलर रहेंगे, पर थर्ड मोलर नहीं रहेंगे, ठीक है। ये जो थर्ड वाली जो मोलर है वो मिसिंग रहेंगे। आई टू, कैनाइन कितने रहेंगे, वन, तो मैं लिख देती हूँ वन। premolar मिसिंग मतलब जीरो, और नेक्स्ट में है मोलर, मोलर कितने, थ्री में से दो रहेंगे, तो उसका जो दंत संकेत है वो हो गया टू वन जीरो टू, ठीक है। तो किसी एग्जाम वगैरह में आपको पूछ लेगी कि जो बच्ची की कौन सी दांत है, कौन से Teeth मिसिंग रहेंगे, तो आप क्या लिखेंगे, premolar वाली जो Teeth है वो मिसिंग है। और अगर आपको पूछेंगे कि मोलर मोलर में से कौन सी वाली मिसिंग है, तो आप लिखेंगे थर्ड वाली जो मोलर है वो मिसिंग है, ठीक है। आप देख ही सकते हो जो third molar of wisdom teeth 17 to 21 years, मतलब 17 से 21 इयर्स की जो बच्ची है उसमें ये जो वाली थर्ड मोलर वो उगती है, ठीक है। और फर्स्ट सेकंड ये छः सात में साल में ही उग जाती है, सेकंड वाली इलेवन थर्टी ईयर्स में ही उग जाती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दंत की संकेत और Teeth की फॉर्मूला, ठीक है। आई होप इस वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ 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 इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर देना और ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। जय हिंद, वंदे मातरम मेरे भाई, ऑल द बेस्ट।